Hello students, welcome back to PscPiStudyCircle. My name is Tabassum और आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं 10th NIOS Hindi का जो हमारा लेसन नंबर 1 है बहादुर, उसको। तो बहादुर की स्टोरी क्या है, इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स क्या है जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और साथ ही साथ इस चैप्टर के जितने भी मेन पॉइंट्स हैं वो यहाँ पर मैं आपके साथ डिटेल में डिस्कस करने वाली हूँ। एंड बिलीव मी, इस वीडियो को देखने के बाद आप बहादुर चैप्टर के लिए ना तो बुक उठाओगे और ना ही कोई गाइड देखने की सोचोगे भी। तो पूरी स्टोरी आपके साथ डिटेल में डिस्कस करूंगी। आई होप आपको वीडियो काफ़ी पसंद आएगी। और हाँ गाइज, यहाँ पे मैं बताऊँ कि ये जो हमारी 10th NIOS की हिंदी है, ये इसका लेसन नंबर 1 है। यहाँ से आपके कंप्लीट syllabus की हो जाती है शुरुआत। वैसे syllabus मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में समझा दिया था कि हिंदी का syllabus क्या है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस क्या है, टाइप ऑफ क्वेश्चंस क्या होंगे, तो आई होप आपने वो वीडियो देख ली होगी। और यहाँ पर गाइज मैं आपको बताऊं कि आ, हमारे इस ऐप को जिसका नाम है PscPiStudyCircle, जहां पर हम NIOS बोर्ड के स्टूडेंट्स का बहुत सारा डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स का syllabus कंप्लीट कराते हैं, इस ऐप को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें विद अदर NIOS स्टूडेंट्स, ताकि दूसरे बच्चों की भी हेल्प हो और वो कम फीस में अच्छी से अच्छी स्टडी कर पाए। ठीक है, तो हिंदी का ये जो हमने पूरा syllabus लॉन्च किया है, आप इसका भरपूर फायदा उठाएं और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ इसको शेयर करें। चलिए शुरू कर लेते हैं हमारे इस लेसन नंबर 1 को, जिसका नाम है बहादुर, जिसको लिखा है अमरकांत ने। तो आप देख सकते हैं प्रॉपर notes भी मैंने यहाँ पर लिखे हैं, उसके बाद इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं वो भी है, इनके आंसर्स भी मैं आपको बताऊंगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल गाइज मैं आपको बता दूं इस लेसन के जो प्रमुख पात्र हैं उनके बारे में। इस लेसन देखो, प्रमुख पात्र, पात्र का क्या मतलब होता है? पात्र का मतलब होता है जो कैरेक्टर्स हैं, मतलब जो लोग इस लेसन के अंदर हैं उनके नाम क्या क्या हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, जैसा कि हमारा लेसन का नाम है बहादुर, तो बहादुर ही इसमें मेन कैरेक्टर है, बहादुर ही इसका सेंट्रल कैरेक्टर है और पूरी कहानी जो है वो बहादुर के इर्द गिर्द ही घूमती है, बहादुर के बारे में ही लगभग पूरी स्टोरी है ये हमारी। जो दूसरा हमारा कैरेक्टर है वो है वाचक। वाचक जो है हमारे वो है अमरकांत। देखो वाचक का क्या मतलब होता है? वाचक का मतलब होता है जिन्होंने इस कहानी को बताया है। तो जब आप बुक देखेंगे तो बुक में इनके लिए वाचक शब्द इस्तेमाल हुआ है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना। वाचक का मतलब है अमरकांत, जिन्होंने इस स्टोरी को बताया है। तो बेसिकली इस स्टोरी के थ्रू उन्होंने अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर किया है। बहादुर एक लड़का है, नौकर है, उसके साथ जो उनका एक्सपीरियंस रहा उसको उन्होंने यहाँ पर बताया है इस कहानी में। इसके बाद जो तीसरा कैरेक्टर है वो है निर्मला। निर्मला जो है वो वाइफ है वाचक की, मतलब अमरकांत की। और जो चौथा कैरेक्टर है इसमें वो है किशोर, जो कि कौन है, जो कि वाचक यानी अमरकांत और निर्मला के बेटा है, मतलब उनका पुत्र है ये। तो किशोर, यानी चार हमारे मेन कैरेक्टर्स हैं जिनके इर्द गिर्द ये पूरी कहानी लिखी गई है। लेकिन मैं फिर से आपको बताऊं कि बहादुर जो है वो मेन कैरेक्टर है इस पूरी कहानी का। चलिए देखेंगे कि अभी बहादुर लेसन की स्टोरी क्या है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बताऊं, देखो जो वाचक है अमरकांत है, उन्होंने एक नौकर रखा जिसका नाम था बहादुर, और बहादुर के ऊपर ये पूरी कहानी है। तो बहादुर को जो लेकर आने का काम था, मतलब बहादुर जो है वो अमरकांत जी के घर में किस तरीके से एंट्री उसने की, वो की थी अमरकांत जी के जो साले थे, साले साहब, वो बहादुर को सबसे पहली बार जो है उनके घर में लेकर के आए थे। तो उनके द्वारा बहादुर इनके घर में आया था, अमरकांत के साले के द्वारा, साले साहब के द्वारा, ठीक है। अब बहादुर जो है एक घर से भागा हुआ लड़का है। बहादुर घर से क्यों भागा था उसके पीछे भी अपनी एक स्टोरी है जो अभी मैं आपको बताऊंगी। और एक चीज़ और बताऊंगा इसके, जब बहादुर मतलब इन लोगों के घर में आया था, मतलब हमारे वाचक अमरकांत जी के घर में जब बहादुर आया था, तो उसका कंप्लीट जो नाम था वो दिल बहादुर हुआ करता था, ठीक है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है एग्जाम में, एक नंबर का है, दोनों एक नंबर का क्वेश्चन ही आपसे पूछ ही लिया जाता है, तो आपको इसको ध्यान देना है कि बहादुर का जो पहले नाम हुआ करता था वो दिल बहादुर हुआ करता था, लेकिन जैसे ही जैसे वो उनके घर में आकर रहने लगा, घुल मिल गया सबसे, तो लोगों ने मतलब उन लोगों ने जो है उसके नाम से दिल हटा दिया और अब उसका नाम केवल बहादुर था। चलिए अब देखो बहादुर की चारित्रिक विशेषताएं यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ। मतलब बहादुर का जो कैरेक्टर है वो किस तरीके का लड़का है, उसकी एज क्या है, रंग रूप क्या है, किस तरीके से वो रहता है, वो चीज़ें हैं यहाँ पर। सबसे पहले आप समझ लो आकार प्रकार। आकार प्रकार का मतलब कि बहादुर जो है एक नेपाली लड़का है, ठीक है, वो नेपाली टोपी ओढ़ता है, स्काउटों की तरह गले में रुमाल बांधकर घूमता है, हाफ निक्कर पहनता है और कमीज पहनता है। तो ये उसका आकार प्रकार है, क्योंकि वो एक नेपाली लड़का है तो इस तरीके से वो मतलब उस कपड़े वपड़े वो इस तरीके से पहनता है। इसके अलावा जो बहादुर है वो बहुत बहादुर है, जैसे कि इसके नाम से ही स्पष्ट है, भोला भी है, बहुत सीधा साधा सा है और संवेदनशील है, यानी इमोशनल है, वो बहुत इमोशनल भी है। इसके अलावा बहादुर के अंदर जो एक मेन कैरेक्टरिस्टिक है उसकी, वो है उसकी ईमानदारी। तो बड़ी ईमानदारी से वो काम करता है, नौकर है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो बेईमान है या चोर है या चक्का, मतलब ऐसा कुछ नहीं है, वो बहुत ही ईमानदारी से अपने काम को करता है, ठीक है। चौदह तेरह चौदह साल का लड़का है ये बहादुर जो है वो, उसकी एज कितनी है, तेरह चौदह साल की एज है उसकी। इसके अलावा बहादुर बहुत ही मेहनती है, पूरे घर का काम वो अपने सर पर उठाकर घूमता है, पूरे घर का काम एकदम फिरकी की तरह कर देता है चुटकियों में, और बहुत ही हंसमुख भी है, हमेशा हंसता रहता है और बहुत ही पॉजिटिव थिंकिंग के साथ रहता है, हमेशा मतलब खिलखिलाता ही रहता है पूरे घर में। इसके अलावा बहादुर की जो एक विशेषता है वो ये है, वो चुस्त और फुर्तीला है, उसके अंदर फुर्ती बहुत है, वो हर काम को बड़ी जल्दी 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 कर देता है। और इसके अलावा बहादुर की एक विशेषता है कि बेशक वो नौकर है लेकिन वो सेल्फ रिस्पेक्ट रखता है, मतलब वो स्वाभिमानी भी है, उसके अंदर स्वाभिमानिता का गुण भी पाया जाता है। तो यहाँ से जो आपके क्वेश्चन बनते हैं गाइस, वो बनते हैं कि बहादुर के बहादुर किस प्रकार का बच्चा है एक बताइए। तो आपको ध्यान रखना है तेरह चौदह साल का लड़का है और नेपाली लड़का है, सर पर टोपी ओढ़ता है नेपाली। इसके अलावा जो है स्काउटों की तरह गले में रुमाल बांधकर घूमता है, हाफ निक्कर पहनता है और कमीज पहनता है, बहुत भोला है, संवेदनशील है, ईमानदार है, मेहनती है, हंसमुख है, चुस्त है, फुर्तीला है और स्वाभिमानी है, ठीक है। तो यह इसकी यू नो बहादुर की चारित्रिक विशेषताएं हैं। अब इस लेसन के अंदर जो महत्वपूर्ण बिंदु है, मतलब जो हमारे वाचक हैं उनको नौकर रखने की जरूरत क्यों पड़ी, ये हम देखेंगे। बहादुर के घर से भागने की जो वजह थी, क्योंकि बहादुर घर से भाग करके आया था, क्यों भाग करके आया था ये भी हम देखेंगे। बहादुर का वाचक के घर में आना, मतलब वो अमरकांत जी के घर में किस तरीके से आया वो देखेंगे। उसकी मेहनत लगन क्या थी, वो खुश किस तरीके से रहता था, सारे घर का काम निपटाता था, और निर्मला उससे जो वाचक की बीवी है वो उससे कितना स्नेह रखती थी, प्रेम रखती थी, सारी चीजें हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। सो, आप जो है मेरे साथ प्रॉमिस करें और शेयर करें इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा कि आप इस कंप्लीट कोर्स को स्टडी करेंगे और अच्छे से 95 का स्कोर आप यहाँ से करके जाएंगे अगर आप इस पूरे syllabus को देख लेते हो। बिकॉज यहाँ से ना केवल मैं आपको लेसन्स के notes बनवाऊंगी, साथ ही साथ जो आपकी पोएम्स हैं, इसके अलावा जो आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स हैं पूरे सोल्यूशन आपको मिलेंगे, एंड साथ ही साथ आपकी ग्रामर, व्याकरण जिसको हम बोलते हैं, और पत्र लेखन, निबंध लेखन, सारी चीज़ें यहाँ से आप प्रॉपर तरीके से करने वाले हो, ठीक है। तो देखो जो अमरकांत जी हैं, मतलब वाचक जो हैं, उनको नौकर रखने की जरूरत आखिर क्यों हुई सबसे पहले। तो देखो वाचक को नौकर रखने की जरूरत इसलिए हुई क्योंकि एक बार वो अपनी बहन के यहाँ शादी में गए थे, तो उन्होंने देखा कि जो उनकी बहन है, मतलब वो आराम से चारपाई पर बैठी हुई थी और जो उनके सारे घर का काम है नौकर चाकर कर रहे थे। तो वहां से नौकर को लगा, नौकर नहीं सॉरी वाचक को लगा कि भाई हाँ नौकर तो रखना चाहिए हम सबको भी, और साथ ही साथ जो निर्मला है वाचक की वाइफ, उनको भी यही लगता था कि नौकर रखना ज़रूरी है। हालांकि ये लोग मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, लेकिन फिर भी क्योंकि इनके बाकी के रिश्तेदार भी नौकर रख रहे थे, तो इनको भी कहीं ना कहीं ये हुआ कि भाई हमें भी नौकर रखना चाहिए, तो इनके नौकर रखने की जरूरत इसलिए थी। अब यहाँ पर दूसरा पॉइंट हैगा इसके बहादुर के घर से भागने की वजह आखिर क्या थी। तो देखो बहादुर जो है वो एक नेपाली लड़का था, उसका घर जो था वो नेपाल और बिहार की सीमा पर था, ठीक है। उसके पापा तो थे नहीं, वो फौज में मतलब मारे गए थे, और उसकी जो मम्मी थी वो बहुत ही गुस्सैल थी, मतलब मम्मी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया करता था। और एक बार क्या हुआ कि गुस्से गुस्से में उसकी मम्मी ने बहादुर की तगड़ी वाली पिटाई कर दी। अब पिटाई करने की भी अपनी वजह थी। पिटाई करने की वजह ये थी कि बहादुर ने मम्मी की जो फेवरेट भैंस थी उसकी पिटाई कर दी थी बिना किसी ऐसे ही रीज़न की, ठीक है। तो ऐसे ही बिना किसी रीज़न के उन्होंने पिटाई कर दी थी। और वैसे भी बहादुर कुछ ना कुछ शरारत करता रहता था, जैसे कि कभी चिड़ियों के घोंसले में घुस गया, कभी किसी पशु की पिटाई कर दी। लेकिन जो बहादुर की मम्मी थी वो ये चाहती थी कि बहादुर एक रिस्पॉन्सिबल बच्चा बने, एक जिम्मेदार बच्चा बने, लेकिन बहादुर तो इसका बिल्कुल उल्टा ही था। जब बहादुर ने उसकी आ, मतलब मम्मी की फेवरेट भैंस की पिटाई कर दी तो डबल पिटाई फिर उसको मिली, मम्मी ने भी उसकी डबल पिटाई की। अब क्या हुआ कि उस दिन जो है, जिस दिन उसकी पिटाई हुई, बहादुर घर नहीं गया, वो शाम को ऐसे ही जंगल वंगल में रुक गया। And next day early morning सुबह सुबह वो अपने घर गया। घर की घर में जो है उसकी मम्मी की घी की हंडिया रखी हुई थी, उसमें से उसने दो रुपये निकाले और दो रुपये निकाल करके वो अपने घर से छः मील की दूरी पर जो है बस you know bus station था, वहाँ पर पहुंच गया और बस स्टेशन से उसने बस पकड़ी गोरखपुर के लिए। तो इस तरीके से बहादुर अपनी मम्मी की पिटाई की वजह से, हालांकि पिटाई उसकी गलतियों पर हुआ करती थी, इसलिए वो घर से भाग आया। जैसे ही वो घर से भाग आया तो फिर जो है वाचक के जो साले साहब थे उन्होंने जो है किसी तरीके से बहादुर को उनके घर में मतलब रखवा दिया एज अ नौकर।
अब देखो बहादुर जो है वाचक के घर में आया जब उसका आगमन हुआ, क्योंकि बहादुर एक बहुत ही हंसमुख, फुर्तीला, चुस्त लड़का था, तो वो घर के माहौल में एकदम से you know ढल गया। आया और जो है बड़ा खुश हो के सारे घर का वो काम करता था। और जब वो घर में आया था तो जो घर के लोग थे उन सभी ने जो है अब अपने अपने लेवल पर बहादुर को नसीहतें देनी शुरू कर दी और उसे मतलब पट्टी वट्टी पढ़ाई सही से। जैसे कि जो वाचक थे वो उन्होंने उससे कहा कि भाई जैसे तुम यहाँ नौकर के तौर पर आए हो तो जब तुम यहाँ अच्छे तरीके से रहोगे तो तुम अकल तमीज़ भी सीख जाओगे, तुम्हें पता रहेगा किस तरीके से मतलब समाज में पेश आना होता है, किस तरीके से रहना होता है। निर्मला जो थी उन्होंने भी अपने तरीके से बहादुर को समझाया। उन्होंने कहा कि देखो जो मोहल्ले की औरतें हैं या मोहल्ले में जो कोई भी है, तुमसे अगर कोई कुछ काम बताए ना तो बस ये कह देना कि ठीक है अभी सुनता हूँ, लेकिन फिर दोबारा मत जाना। तो इस तरीके से, और जो किशोर था उनका बेटा, वो बस अपने उसको अपने काम करवाने की पड़ी रहती थी बहादुर से। तो सबने अपने अपने हिसाब से बहादुर को जो है सेट कर दिया था कि भाई हाँ तुम्हें ऐसे रहना है वैसे रहना है, सबने अपनी नसीहतें बहादुर को दे दी थी। अब बहादुर जैसे जैसे घर में रहता गया, उसकी जो मेहनत थी, उसकी जो लगन थी काम के प्रति, वो सभी को बड़ी पसंद आई और वो घर के एक मतलब परिवार की तरह रहने लगा वहां पर। ठीक है, उसने अपना परिवार उनको एक तरीके से मान लिया था। और जो निर्मला थी वो भी बहादुर को स्नेह करती थी, काफ़ी चाहती थी। बहादुर हमेशा खुश रहता था, पूरे घर में फिरकी की तरह घूमता फिरता था, सबसे पहले सोकर उठता और सबसे बाद में सोने जाता। पूरे घर का काम उसने ऐसे सर पर उठा रखा था जैसे कि मतलब बड़ा मेहनत से उसने सारा काम निपटा लिया था। ठीक है, निर्मला बहादुर को बहुत चाहती थी, वो उससे सारा काम करवाती थी बेशक, लेकिन वो उससे खाना नहीं बनवाती थी। खाना निर्मला ही बनाती थी, अपना भी, परिवार का भी और साथ ही बहादुर का भी। तो प्यार करती थी, स्नेह करती थी, क्योंकि बहादुर बड़ी मेहनत और लगन से काम कर रहा था। बहादुर क्या करता था, बहादुर जो है आ, कभी नेपाली गाना गुनगुनाने लगता और उसकी जो है you know निक्कर की जेब में कुछ ताश की गड्डियां हुआ करती थी, कभी उनसे खेलने लगता था, कुछ कंचे होते थे उन्हें खेलने लग उनसे खेलने लगता था और कागज़ की नाव बनाने लगता था। तो वो अपनी ही दुनिया में रहता। मोहल्ले के बच्चे भी उसको छेड़ते थे कि अरे इधर आओ और तुम्हारी भाषा में इस चीज़ को क्या बोलते हैं, शेर को क्या बोलते हैं, ऐसा है वैसा है। बच्चे भी उसको छेड़ते थे, लेकिन बहादुर को इन चीज़ों से कोई मतलब नहीं था, वो तो बस हमेशा खुशी रहता था। ठीक है, तो अब देखो इसके अलावा एक चीज़ और है, एक बार जो है वो लोग उससे पूछते हैं बहादुर से कि एक बात बताओ भाई, तुम्हें अपने घर की याद नहीं आती? क्योंकि उन्हें पता था कि बहादुर जो है अपने जो पैसे हैं उसकी जो मतलब इनकम उसको हो रही थी घर से, तो वो कहीं ना कहीं अपनी माँ को शायद वो भेज रहा था। तो उससे पूछते हैं कि तुम्हें अपने घर की याद नहीं आती? तो वो कहता है कि नहीं, बिल्कुल नहीं आती। फिर उससे पूछते हैं फिर तुम पैसे वैसे क्यों भिजवाते हो? तो वो कहता है कि माँ बाप का कर्जा तो जन्म भर भरा जाता है। तो ये काफ़ी फेमस डायलॉग है, इसके बारे में पूछ लेते हैं कि बताओ माँ बाप का कर्जा तो जन्म भर भरा जाता है, ये जो है किसने बोला, क्यों बोला, इस तरीके से। ठीक है, तो बहादुर को कहीं ना कहीं अपने कर्तव्य का बोध था, उसको पता था कि बेशक मैं घर से भाग के आया हूँ, लेकिन बाप नहीं है मेरा, मतलब जिम्मेदारी मेरी कुछ ना कुछ बनती ही बनती है।
चलो आगे बढ़ लेते हैं। निर्मला बहादुर को बहुत स्नेह करती थी और एक बार क्या हुआ कि किशोर जो है बहादुर से काम करवाता था। किशोर की उम्र भी लगभग बहादुर के जितनी ही थी, इनका बेटा था किशोर। और वो क्या करता कि अगर उसकी पेंसिल भी गिर जाती ना तो वो बहादुर से कहता कि अरे बहादुर इसको उठा के दे। कभी जो है अपनी मालिश करवाता, कभी मुक्के लगवाता, कभी अपनी साइकिल की सफाई कराता, मतलब हर छोटे बड़े काम को उसको बहादुर से ही करवाना होता था, सारे काम। कितनी बार ऐसा होता था कि मतलब बहादुर से जो है किशोर की नोकझोंक हो जाती थी और जब ऑफिस से घर आते थे वाचक, तो वाचक के सामने भी ये चीज़ें आती थी कि भाई आज बहादुर ने ऐसा किया या फिर आज किशोर ने ऐसा किया। तो एक बार क्या हुआ कि किशोर ने बहादुर की पिटाई कर दी, थप्पड़ थप्पड़ लगा दिया उसको। तो जब वाचक घर आए तो बहादुर ने बोला कि देखो साहब इसने मेरी पिटाई की है। तो पहले तो अमरकांत किशोर को डांटते हैं कि भी तुमने उसको क्यों मारा, फिर जो है बहादुर को भी डांटते हैं। तो बहादुर कहता है कि वैसे तो मुझे गाली देता ही है, लेकिन आज तो ये मेरे बाप तक पहुंच गया और इसने मुझे बाप की गाली दी है। तो पहले तो किशोर को डांटते हैं, फिर कहते हैं बहादुर से कि बहादुर तुम भी जो है मेहनत से काम किया करो और तुम काम सुन लिया करो, तभी तो तुम्हारी कोई पिटाई करता है, नहीं सुनते हो तो। तो इस तरीके से बहादुर जो है किशोर के काम भी करता था और उससे पिटाई भी खाया करता था, ठीक है। अब इसके अलावा क्या हुआ कि बहादुर की जो है पिटाइयाँ होनी शुरू हो गई। पिटाई होनी शुरू क्यों हुई, उसकी भी वजह थी। उसकी वजह थी कि जो मतलब पड़ोस की औरतें थी उन्होंने निर्मला को भड़का दिया था कि तुमने नौकर को ज़्यादा सर पे चढ़ा रखा है। हालांकि जो है ना निर्मला ऐसे बोलती थी, मतलब सुना सुना के पड़ोस की औरतों को कि ऐसा है हमने नौकर तो रख रखा है बट हम उससे घर के परिवार के सदस्य की तरह व्यवहार करते हैं, हम ऐसा नहीं है कि मतलब बचा कुचा खाना उसको दें या उसको परेशान करें, तो हम हम अपने नौकर को बहुत अच्छे से रखते हैं, बहुत प्यार से रखते हैं, ठीक है। और वो ये भी कहती थी कि वो तो ये भी कहते हैं, वो का मतलब अमरकांत उनके हस्बैंड, कि वो तो ये भी कहते हैं कि अगर दो चार रुपये नौकर पे खर्च हो जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है और कर दिया करो तुम खर्च भी। तो इस तरीके से मोहल्ले भर की औरतों को वो जो है सुनाती रहती थी कि हम अपने नौकर को इतने अच्छे से रखते हैं, हम वैसे करते हैं वैसे करते हैं। लेकिन क्या हुआ गाइस, एक बार उन्हीं मोहल्ले की औरतों ने निर्मला को भड़का दिया और बोला कि तुम नौकर है तुम्हारा, तुम उसको रोटियां बना बना के खिलाती हो, ऐसे तो उसकी आदत खराब हो जाएगी। तो निर्मला ने एक बार क्या किया कि शाम का खाना बनाया, अपना बनाया, अपने परिवार का बनाया, और बहादुर वहीं खड़ा था, देख रहा था। तो उससे बोली कि तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हारे लिए रोटियां बना बना के दूंगी, ऐसा है अब से अपना काम खुद कर और अपनी रोटियां खुद सेक। तो बहादुर ने मना कर दिया, मैं तो नहीं बनाऊंगा। उसको अजीब सी लगी ये बात कि सडनली ये क्या हो गया। तो इस पर निर्मला ने उठकर उसको थप्पड़ जड़ दिया। अब इस बात पर बहादुर जो है गुस्से में जाकर सो गया, खाया भी नहीं कुछ। लेकिन अगले दिन फिर नॉर्मल हो गया। उसको पता था कि ऐसे तो चलो हो ही हो ही जाता है पिटाई विटाई तो। तो अगले दिन वो फिर से नॉर्मल हो गया। अब निर्मला का हाथ खुल गया था। निर्मला धीरे धीरे बहादुर के साथ दुर्व्यवहार करने लगी थी और इस दौरान बहादुर की माँ के पास पास जो है पत्र भी भेजे गए बहादुर की तरफ से, लेकिन उधर से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया, कोई जवाब नहीं आया। अब देखो ये सिलसिला धीरे धीरे, पहले किशोर पिटाई कर रहा था, अब निर्मला का भी हाथ खुल गया था, धीरे धीरे सिलसिला बढ़ने लगा। और एक बार एक ऐसा इंसिडेंट हुआ जिसकी वजह से कहीं ना कहीं ये जो कहानी का अंत है ये उस पर बहुत बड़ा प्रभाव डालेगा, ये जो घटना यहाँ पर हुई है। अब क्या घटना हुई कि बहादुर पर चोरी का इल्ज़ाम लगा दिया गया। चोरी का इल्ज़ाम किस तरीके से लगाया, एक बार जो वाचक थे, निर्मला थी, उनके कुछ रिश्तेदार आए थे इनके घर, कुछ औरतें भी थी उनमें। तो उन्होंने, उनमें से जो एक लेडी थी वो ऐसी घर में कुछ ढूँढने लग गई। तो जब वो उससे पूछा भी तुम क्या ढूंढ रही हो, तो उसने बताया कि मैं कुछ पैसे लाई थी और वो पैसे चोरी हो गए और मुझे मिल ही नहीं रहे हैं, और मैं तो सोच रही थी कि बच्चों के लिए कुछ चीज़ वीज़ लेके चलूँ, लेकिन पैसे तो मिल ही नहीं रहे। तो फिर जो है सबका मतलब उसने बोला कि नौकर है तुम्हारे घर में। अब जाहिर सी बात है कितने लोग ऐसे होते हैं कि ज़बरदस्ती चोरी कोई करे लेकिन बेचारे नौकरों पर नाम लगा देते हैं। तो यही हुआ बहादुर के साथ। तो बहादुर पर चोरी का इल्ज़ाम कहीं ना कहीं डाउट गया उस पर। वाचक आए, वाचक ने कहा बहादुर से, चल बहादुर बता तूने चोरी की है। बहादुर ने मना कर दिया, नहीं साहब मैंने चोरी नहीं की। फिर दोबारा पूछा, बता तूने चोरी की है, मतलब उससे सख्ती से पूछा, लेकिन बहादुर ने फिर भी मना कर दिया। फिर इस पर उन्होंने उसको थप्पड़ लगा दिया और साथ ही धमकी दी कि तुझे पुलिस को दे दूंगा, घसीटता हुआ ले जाऊंगा, ये है वो है, सच सच बता दे तूने अगर चोरी की है तो। लेकिन बहादुर ने बिल्कुल मना ही कर दिया और इस पर बहादुर की पिटाई भी हुई। ठीक है, तो बहादुर पर लगातार अब जो है धीरे धीरे घर के लोगों का व्यवहार बदल रहा था, उस पर चोरी के इल्ज़ाम लग रहे थे, उस पर काम ना करने की वजह से पिटाइयाँ उसकी होने लगी थी, उसके लिए रोटी बनानी जो है बंद कर दी गई थी। इस तरीके से बहादुर की पिटाई लगातार हो रही थी। अब यहाँ पर क्या हुआ कि इस तरीके के व्यवहार से तंग आकर अचानक एक दिन बहादुर घर से भाग गया। अब घर से भाग गया, उस दिन क्या हुआ था कि वाचक ऑफिस से घर आए, घर आकर उन्होंने देखा कि घर का सारा काम बिखरा पड़ा है, निर्मला सर पकड़ के बैठी है, किशोर भी बहुत उदास है। वाचक ने पूछा भाई क्या हुआ, तो निर्मला ने बताया कि आज बहादुर घर से भाग गया। तो वाचक को बड़ी हैरानी होती है, वो कहते हैं कि भाग गया क्यों, मतलब क्यों भाग गया? तो वो कहती हैं कि वो बरामदे से सिलबट्टा उठाकर, सिल होती ना मसाला पीसने वाली, कि उसको उठाकर वो ले जा रहा था और अचानक उसके हाथ से सिल टूट कर गिर गई, टूट कर गिर गई, यानी गिर कर टूट गई, और उसकी वजह से शायद वो डर के मारे भाग गया कि कहीं हम उसकी फिर से पिटाई ना कर दें, तो इस वजह से वो घर से भाग गया। अब ये बात सुनकर अमरकांत जो हैं, जो वाचक हैं, उनको बड़ा मतलब दुख हुआ और फिर उन्होंने पूछा कि कुछ लेके गया है क्या? तो निर्मला कहती हैं कि अगर कुछ लेके जाता तो दिल को तसल्ली रहती कि हाँ चोरी करके भागा है, लेकिन वो कुछ भी लेकर के नहीं गया, वो बस डर के भाग गया। तो इस पर फिर किशोर भी वहीं था। किशोर बोलता है कि जो है इतना अच्छा नौकर हमें मिला था और अगर वो मुझे मिल जाए तो मैं उससे माफ़ी मांगूंगा और उसे कभी कहीं नहीं जाने दूंगा, उससे काम भी नहीं कराऊंगा। मतलब बेसिकली अभी इनको जो है बहुत ज़्यादा सभी घर वालों को पछतावा हो रहा था कि हमें इतना अच्छा नौकर मिला और जो है हमारे एक बदलते हुए व्यवहार की वजह से, आ, हमारी पिटाई की वजह से, जो हमने उसके साथ गलत व्यवहार किया उसकी वजह से वो हमारे से दूर चला गया और हमें छोड़कर वो चला गया। उसके बाद जो है वाचक बहादुर के कमरे में जहाँ मतलब वो रहता था, जहाँ उसका बोरिया बिस्तर था, वहाँ गए तो उन्होंने देखा उसके मतलब निक्कर टंगा हुआ था वहाँ पे। तो जैसे ही उन्होंने जेब में हाथ डाला तो वाचक को क्या हाथ में आया, वही ताश की पुरानी गड्डियाँ, कुछ कंचे, कुछ कागज़ की नाव, और वही मतलब उसके जो जिन चीज़ों से वो खेलता था वही थी, गुनगुनाता था वो, कुछ नेपाली गाना ही गुनगुनाता था। तो बेसिकली बहादुर कुछ नहीं लेकर गया था, वो घर से भाग गया था डर की वजह से। तो इस तरीके से जो वाचक हैं अमरकांत हैं, उन्होंने मतलब या उनके परिवार ने अपने बदलते हुए व्यवहार की वजह से एक बहुत ही अच्छा भोला, संवेदनशील, ईमानदार, मेहनती, हंसमुख, चुस्त और फुर्तीला और साथ ही स्वाभिमानी, है ना, इतना अच्छा नौकर उन्होंने कहीं ना कहीं खो दिया था, जिसकी भरपाई शायद वो नहीं कर पाए कभी भी। ठीक है, तो उन्होंने इस स्टोरी के थ्रू हमारे सामने एक बहुत अच्छा डिस्क्रिप्शन पेश किया है और साथ ही साथ ये उनकी ज़िंदगी का अपना खुद का निजी तजुर्बा है जो अमरकांत जी ने हमारे सामने ये रखा है बहादुर कहानी के माध्यम से। I hope आपको बहादुर कहानी अच्छे से क्लियर हो गई होगी। एक ऐसा बच्चा जो घर से अपनी शरारतों की वजह से घर से भाग आया था, पिटाई की वजह से, जो इतने अच्छे तरीके से वाचक के घर में एडजस्ट हो गया, लेकिन बावजूद इसके घर वालों के बदलते व्यवहार की वजह से, उसकी पिटाइयों की वजह से और चोरी पर भी उस पर इल्ज़ाम लगाया गया। अच्छा, निर्मला ये भी कहती है कि उस पर चोरी का इल्ज़ाम भी गलत लगाया गया था। कहती है कि मैं अपने रिश्तेदार को जानती हूँ और वो तो कुछ ना देने की वजह से बच्चे पर चोरी का इल्ज़ाम लगा दिया उन्होंने। मतलब बाद में लोगों को रियलाइज होता है कि हाँ, हमने बहादुर के साथ गलत किया है, वो तो ऐसा था ही नहीं। ठीक है, चलो I hope आपको ये लेसन अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अभी हम देखेंगे इसके महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है, मल्टीपल टाइम एग्जाम में रिपीट होते हैं। मैंने सामने ही डाल दिया है कौन सा क्वेश्चन आपका कौन से ईयर में पूछा गया है। ठीक है, तो देखो अगर कहानी आपने समझ ली है, सुन ली है, तो I don't think so कि आपको कुछ रटने की या कुछ बना के ऐसा कुछ करने की जरूरत है, आप इजीली इसको कर पाओगे। जैसे कि आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, बहादुर कहानी के आधार पर बहादुर के चरित्र की दो विशेषताओं का उल्लेख करो। दो विशेषताएं बता दो, और ये क्वेश्चन आपका जैन फैब 2021 में पूछा गया था। अब इतनी सारी विशेषताएं मैंने आपको बता दी है। बहादुर संवेदनशील है, बहादुर भोला है, ईमानदार है, मेहनती है, हंसमुख है, कोई भी दो बता दो आप। आप तो I think ये जो मैंने बताई है इनके अलावा आप दो चार खुद भी ऐड कर दोगे, है ना। तो चलो ये तो हो गया आपका क्वेश्चन, ये जैन फैब 2021 में आया था। दूसरा क्वेश्चन है बहादुर कहानी के आधार पर, ठीक है, दो बार हो गया आधार पर, बहादुर और किशोर के व्यवहार में अंतर के कारणों का विश्लेषण करिए। बहादुर और किशोर के व्यवहार में अंतर क्या, किस चीज का था? आप क्वेश्चन को समझो, ये क्वेश्चन भी सेम इसी साल में आया है जैन फैब 2021 में। तो देखो अंतर था, किशोर जो था वो अपने आप को मालिक समझ रहा था, बहादुर तो था ही बेचारा नौकर, है ना। किशोर और उसकी एज भी सेम थी, लेकिन वो बहादुर से काम करवाया करता था। तो दोनों के व्यवहार में अंतर था। किशोर जो है एक राजा की तरह सोच रहा था कि मैं इस तरीके से रहूं, बहादुर बेचारा नौकर था। तो दोनों का व्यवहार में अंतर था और यही कारण थे कि भाई उनके व्यवहार में अंतर क्या था। बाकी आप इस क्वेश्चन को और बेहतर तरीके से लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहादुर के प्रति वाचक या उसके परिवार द्वारा किए गए अत्याचार के कोई दो उदाहरण दीजिए। बताओ दो अत्याचार कौन से करे? ये क्वेश्चन दो हज़ार सत्रह में, सत्रह में आपसे पूछा गया था। तो अत्याचार जो हुए थे बहादुर पर, पहला तो वही वही था कि उसकी पिटाई पिटाई करते थे लोग, दूसरा उस पर चोरी का इल्जाम लगा दिया। तो दो तो हमें यही मिल गए, एक दो आपने खुद सोच लो कि भाई कौन कौन से इल्जाम उस पर लगाए गए थे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहादुर के व्यक्तित्व की दो विशेषताओं का उल्लेख करो। ये क्वेश्चन 2016 में पूछा गया था। दो विशेषताएं कौन सी थी उसके, बताओ, व्यक्तित्व की या उसके चरित्र की दो विशेषताएं यही थी, इनमें से आप कोई सी भी दो लिख सकते हो, इजी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये क्वेश्चन आया था 2015 में और इसमें पूछा गया है बहादुर कहानी में बहादुर अपनी माँ के कारण ही घर से भागा। समझो, बहादुर कहानी में बहादुर अपनी माँ की पिटाई की वजह से ही घर से भागा और उसे ही अपनी मेहनत के पैसे भी भिजवाता है। तो ये जो बहादुर का दोहरा व्यक्तित्व है, उसकी you know dual personality है, इसके पीछे बहादुर की मानसिकता क्या थी?
पिटाई की थी बेशक, लेकिन बहादुर को पता था, अपने कर्तव्य का बोध था कि उसके फादर भी नहीं है और कहीं ना कहीं उस पर जिम्मेदारी तो बनती ही है। तो बेशक अपनी माँ की वजह से वो घर से भागा था, लेकिन उसे अपने कर्तव्य का बोध था, इसलिए वो पैसे भी उनको भिजवाया करता था। चलिए, ये 2015 में क्वेश्चन पूछा गया है। आई होप ये पूरा लेसन आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। और अगर आप जो है अभी तक आपने इस कोर्स को परचेज नहीं किया है, आई होप कर ही लिया होगा, तो कोर्स को ज़रूर परचेज कर लें। इस पूरे को बहुत ही नॉमिनल चार्ज में है आपका ये course. PscPiStudyCircle app है हमारा, PscPiStudyCircle, जिसको आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो या फिर इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको उसका लिंक दे दूंगी, तो आप कोर्स पर जाइए, ठीक है, ऐप पर आप लोग जाइए और वहाँ से इस कोर्स में एनरोल कर लीजिए। इसके अलावा वहाँ पर अदर सब्जेक्ट्स भी हमारे चल रहे हैं, टेंथ के बच्चों के भी, ट्वेल्थ के बच्चों के भी, आपके सॉल्व असाइनमेंट, सॉल्व प्रैक्टिकल सारी चीज़ें यहाँ पर मिल रही हैं आपको। और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट चैप्टर को। I hope I will see you in the next video. So do like, share, comment and subscribe. So see you in the next video. Till then keep studying in Pi Study. Thank you so much and good bye.